जय हिंद, जय भारत। आप देख रहे हैं Janta Darbar News और मैं आपके साथ ज्योति राघव। एल्विश यादव को एक बार फिर से मुश्किलों का सामना करना पड़ा। नोएडा पुलिस ने एल्विश को सांपों के जहर मामले में गिरफ्तार कर लिया है। यह घटना उनके यूट्यूब चैनल पर पार्टी के दौरान हुई थी, जहां सांपों के जहर का इस्तेमाल किया गया था। नोएडा पुलिस ने 8 नवंबर को एक रेव पार्टी के दौरान सांप के जहर के इस्तेमाल के मामले में एफआईआर दर्ज की थी। इस मामले में यूट्यूबर एल्विश यादव को भी आरोपी बताया गया। पुलिस ने पांच लोगों को गिरफ्तार किया है, जिनमें एक व्यक्ति के पास 20 एमएल जहर मिला था, जिसका नाम राहुल है। इस मामले में एल्विश ने सोशल मीडिया पर एक वीडियो पोस्ट किया, जिसमें उन्होंने खुद को निर्दोष बताया और कहा कि उनका कोई लेना देना नहीं है। वे यूपी पुलिस के साथ सहयोग करने के लिए भी तैयार है। लेकिन हाल ही में एक ऑडियो क्लिप में गिरफ्तार आरोपी राहुल यादव के एक संगठन के सदस्य को बताया कि उसने एल्विश की पार्टी में ड्रग्स पहुंचाया था। इस मामले में अभी भी कई राज छिपे हुए हैं और जांच जारी है। इस केस में यूट्यूबर एल्विश यादव भी आरोपी है। पुलिस ने पांच लोगों को गिरफ्तार किया था। इसमें राहुल, टीटूनाथ, जयकरण, नारायण और रविनाथ शामिल है। आपको बता दें कि मामला सामने आने के बाद एल्विश ने अपनी सफाई देते हुए इंस्टा पर वीडियो पोस्ट किया था। उन्होंने कहा था, मैं सुबह उठा, मैंने मीडिया में न्यूज देखी कि एल्विश यादव नशीले पदार्थ में Business में शामिल हैं, वो अरेस्ट हो गए हैं। मैं बता दूं कि मेरे खिलाफ जितने भी चीजें चल रही है वो फेक है और इसमें मेरा कोई लेना देना नहीं है। मुझे लेकर जो भी बातें कही जा रही है उसमें किसी तरह की सच्चाई नहीं है। आरोपी में मेरा नाम खराब न करे। मैं यूपी पुलिस के साथ सहयोग करने के लिए तैयार हूं। मैं यूपी पुलिस और माननीय मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से निवेदन करना चाहता हूं कि इस चीज में अगर मेरे खिलाफ एक परसेंट भी आरोप साबित हुए तो मैं जिम्मेदारी लेने को तैयार हूं। मैं सबसे कहना चाहता हूं कि प्लीज बिना किसी सबूत के मेरा नाम खराब करने की कोशिश ना करें। मेरा दूर दूर तक इससे कोई वास्ता नहीं है। इस पूरे मामले में एल्विश ने खुद को निर्दोष बताया है। उनके मुताबिक इस केस में उनका कोई लेना देना नहीं है। फिलहाल पुलिस ने एल्विश को गिरफ्तार कर लिया है।